में कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है। इससे जान गंवाने वालों की संख्या भी लगातार बढ़ रही है। इसी बीच अशोक गहलोत सरकार ने फैसला किया है कि कोरोना संक्रमित शवों का अंतिम संस्कार पूरे सम्मान के साथ किया जाएगा। इतना ही नहीं, कोरोना संक्रमित शवों के अंतिम संस्कार का पूरा खर्च भी राज्य सरकार ही उठाएगी। ऐसे में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोरोना संक्रमित शवों के अंतिम संस्कार के लिए बजट भी जारी किया है। इसे लेकर सरकार की तरफ से चौंतीस करोड़ छप्पन लाख रुपए का फंड जारी किया गया, जिसकी मदद से कोरोना संक्रमित शवों का अंतिम संस्कार किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने आदेश दिए हैं कि कोरोना से जान गंवाने वालों का अंतिम संस्कार पूरे सम्मान के साथ हो। उन्होंने बताया कि Rajasthan के सभी नगरीय निकायों को आदेश दिए गए हैं कि वो कोरोना संक्रमित शवों के अंतिम संस्कार का खर्च उठाएँगे। अगर किसी कोरोना मरीज के अस्पताल में मृत्यु हो जाती है तो उसके शव को अस्पताल से कब्रिस्तान या शमशान तक लाने का खर्च भी सरकार का होगा। इसके लिए मरीज के परिजनों से कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमण लगातार कहर ढा रहा है। ऑक्सीजन और दवाइयों की कमी के चलते आज प्रदेश के तीन मंत्रियों का समूह दिल्ली जाएगा। ये समूह मेडिकल ऑक्सीजन परिवहन के लिए टैंकर, दवाओं सहित आवश्यक संसाधनों की आपूर्ति का कोटा बढ़ाने की मांग को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन, परिवहन मंत्री नितिन गडकरी और रेल मंत्री पीयूष गोयल से मुलाकात करेगा। सोमवार देर रात सीएमआर में हुई उच्च स्तरीय बैठक में ये निर्णय लिए गए। इस दौरान मंत्री बीडी कल्ला, शांति धारीवाल और चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा विशेष विमान के साथ दिल्ली पहुंचेंगे, जहाँ तीनों मंत्री प्रदेश से प्रदेश के कोरोना हालातों की जानकारी केंद्र के सामने रखेंगे। इस बीच सीएम ने बैठक में कहा कि राज्य मंत्रिमंडल के सदस्य केंद्र सरकार से कोई शिकायत करने नहीं, बल्कि अपनी व्यथा बताने और प्रदेशवासियों की जीवन रक्षा के लिए आवश्यक संसाधनों की मांग करने के लिए ही दिल्ली जा रहे हैं। राज्य का मंत्री समूह केंद्रीय मंत्रियों के समक्ष इस बात को तार्किक ढंग से रखेगा कि Rajasthan को मेडिकल ऑक्सीजन और रेमडेसिविर के निर्धारित कोटे की आपूर्ति नहीं मिल रही है। इस कारण प्रदेश में कोरोना के मरीजों के इलाज में बहुत ज्यादा परेशानी आने लगी है। और इसी खबर पर विस्तार से चर्चा करेंगे एवं संवाददाता पिंटू सिंह नरूका हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। पिंटू, विस्तार से इस खबर पर हमें जानकारी दें कि ये जो सदस्य जा रहे हैं केंद्र के पास, राज्य की स्थिति को उनके सामने रखेंगे, क्या कुछ अपडेट इस खबर पर?
देखिए भारत, एक चीज को समझना होगा कि जिस प्रकार से लगातार प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, सोलह हजार से अधिक के कोरोना के मरीज सामने आ रहे हैं, हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि मौजूदा समय में जो दूसरी लहर है ये कितनी घातक है, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा जो समस्या आ रही है वो ऑक्सीजन की कमी की आ रही है। ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है, ऑक्सीजन की आपूर्ति पूरी नहीं हो पा रही है, हॉस्पिटल्स में वेंटिलेटर नहीं है। ये एक बड़ी चुनौती सरकार के सामने है। पिछली बार जब पहली लहर आई थी तो कोरोना प्रबंधन में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का प्रबंधन बतौर पूरे देश में एक अव्वल दर्जे पर रहा था और उसकी तारीफ भी हुई। लेकिन इस दूसरी लहर में सबसे बड़ी समस्या रही कि ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा आ रही है, जो कोरोना के मरीज हैं उनको ऑक्सीजन की आवश्यकता ज्यादा है और उसकी आपूर्ति कम हो पा रही है। इसी के चलते समस्याएं जो है बढ़ती जा रही है लगातार। उसी की चिंता को देखते हुए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कल जब सीएमआर में एक उच्च स्तरीय बैठक ली, उसमें तय किया कि जो Rajasthan का कोटा निर्धारित किया गया था केंद्र सरकार की ओर से कि Rajasthan सरकार को जितना ऑक्सीजन मिलना चाहिए था, जितनी दवाई मिलनी चाहिए थी, वो समय पर नहीं मिल पा रही है। लगातार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत डिमांड करते रहे कि हमारे पास ऑक्सीजन की कमी है, हमको ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की संख्या ज्यादा बढ़ाई जाए और यहाँ पर Rajasthan को दिया जाए, लेकिन वो मिल नहीं पा रहा है। उसी को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कल तीन वरिष्ठ जो मंत्री हैं उनका एक मंत्री समूह, एक कमेटी तय की है, जो आज वो विशेष विमान से तीनों मंत्री दिल्ली जाएंगे और केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात करके जो Rajasthan में जो कोरोना की जो स्थिति है उसको उनके सामने रखेंगे कि कौन सी स्थितियों से Rajasthan गुजर रहा है और Rajasthan को किन चीजों की, कौन से कौन से संसाधनों की आवश्यकता है, उनकी आपूर्ति कराई जाए। इसके लिए जो वरिष्ठ मंत्री हैं, यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल, पीएचडी मंत्री बीडी कल्ला और चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा, तीनों मंत्री आज विशेष विमान से जो आला अधिकारी हैं उनके साथ दिल्ली जाएंगे और दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन से मुलाकात करके Rajasthan की कोविड की स्थिति का पूरा ब्यौरा रखेंगे कि किस प्रकार से Rajasthan में कोरोना की जो मरीजों की संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है और ऑक्सीजन वेंटिलेटर्स की संख्या कम है। जो केंद्र सरकार ने जो Rajasthan को जो कोटा तय किया था कि Rajasthan को इतना ऑक्सीजन मिलेगा, वो भी पूरा नहीं मिल पा रहा है। जो रेमडेसिविर की जो दवाई है वो भी पूरी नहीं मिल पा रही है। इसके चलते कहीं ना कहीं समस्याएं लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसी स्थिति स्थिति में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने तय किया कि ये मंत्री समूह दिल्ली जाएगा और जो केंद्र के जो बड़े मंत्री हैं उनसे मुलाकात करके Rajasthan की जो पूरी व्यथा है, पूरी स्थिति है कोरोना की, वो रखेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये स्पष्ट किया है, भारती कम से कम ये देखने को कई बार मिलता है कि जब भी इस प्रकार के जब अलग जो पार्टियों की सरकार होती है, केंद्र में दूसरे दल की और राज्य में अलग दल की सरकार होती है, और जब इस प्रकार के मंत्री समूह मुलाकात करते हैं तो उसको सियासत से जोड़ा जाता है, राजनीति से जोड़ा जाता है। लेकिन यहाँ पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने यह स्पष्ट किया है कि हम किसी भी प्रकार से कोई शिकायत करने के लिए केंद्र में हमारे मंत्री समूह को नहीं भेज रहे हैं और शिकायत करने की कोई बात इसमें नहीं है। वो इस वो सिर्फ और सिर्फ जन रक्षा के लिए, लोगों की सुरक्षा के लिए, लोगों की जान बचाने के लिए इस प्रकार से वहां पर जा रहे हैं कि वहां के Rajasthan के जो हालात हैं उनसे उनको अवगत कराया जा सके और ये जो स्थितियां हैं इनमें सुधारा जा सके। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा है कि हमारे पास ऑक्सीजन की जो आपूर्ति होनी चाहिए वो पूरी तरह से नहीं हो पा रही है। जो निर्धारित कोटा हमको दिया गया है वो कम है और कम होने के बावजूद वो भी पूरा नहीं मिल पा रहा है। ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार को Rajasthan सरकार का सहयोग करना चाहिए। सीएम ashok gehlot ने कहा कि Rajasthan को जो ऑक्सीजन गुजरात के जामनगर से आपूर्ति, आपूर्ति के लिए जो निर्देश दिए थे, जामनगर से मिलने वाला ऑक्सीजन था वो भी नहीं मिल पा रहा है। ऐसी स्थिति में ओडिशा और झारखंड से जो ऑक्सीजन आना था वो जो ऑक्सीजन के परिवहन के जो टैंकर्स हैं उनकी उपलब्धता नहीं होने के चलते वहां से भी ऑक्सीजन नहीं आ रहा है। ऐसी स्थिति में Rajasthan में आने वाले समय में कहीं ना कहीं जो स्थितियां हैं वो बिगड़ सकती है। मुख्यमंत्री ashok gehlot नहीं चाहते कि Rajasthan में ऑक्सीजन की कमी के चलते किसी कोरोना संक्रमित मरीज की मौत हो या कोरोना ऑक्सीजन के अभाव में लोगों की मौत हो। ये कतई मुख्यमंत्री ashok gehlot नहीं चाहते, क्योंकि कई राज्यों से ऐसी तस्वीरें सामने आई थी भारती, जहां पर ऑक्सीजन के अभाव में लोग दम तोड़ते नजर आ रहे थे। तो मुख्यमंत्री ashok gehlot इस बात को लेकर पूरी तरह से सजग हैं और अपना जो कोटा है Rajasthan का निर्धारित जो कोटा है ऑक्सीजन का और दवाइयों का, वो बढ़ाने की मांग को लेकर आज ये मंत्री समूह दिल्ली जाएगा और वहां पर Rajasthan की जो कोरोना की स्थिति है उनके समक्ष रखेगा। खासतौर पर तीन बड़ी मांगे Rajasthan सरकार की केंद्र सरकार से, एक ऑक्सीजन की आपूर्ति को बढ़ाया जाए, ऑक्सीजन का जो निर्धारित कोटा है उसको बढ़ाया जाए और आपूर्ति में तेजी लाए। दूसरी समस्या ये आ रही है कि जो Rajasthan को ऑक्सीजन मिलना चाहिए था, एक तो गुजरात के जामनगर से ऑक्सीजन Rajasthan में आने वाला था और दूसरा ओडिशा और झारखंड से। लेकिन समस्या ये आ रही है कि केंद्र सरकार के आदेश के बावजूद भी जो कोटा दिया गया था ऑक्सीजन का, वो जामनगर से अभी तक ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है। ये मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कल बैठक में ये जानकारी दी। और दूसरी बात, जो ओडिशा और झारखंड की डिस्टेंस काफी ज्यादा है और ऑक्सीजन परिवहन के टैंकर अवेलेबल नहीं है, और जब ऑक्सीजन परिवहन के टैंकर अवेलेबल नहीं है तो वो ऑक्सीजन Rajasthan में नहीं पहुंच पा रहा है। तो उसको लेकर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी हैं, जो परिवहन मंत्री हैं, उनसे भी मुलाकात करेंगे और उनसे मांग करेंगे कि आप ये जो तमाम जो संसाधन है, जो टैंकर्स हैं परिवहन, ऑक्सीजन परिवहन के, वो भी Rajasthan को उपलब्ध, उपलब्ध करवाए ताकि समय पर ऑक्सीजन मिल सके।
जी
दूसरी बात है दवाइयों की।
पिंटू सिंह, इससे जुड़ा हुआ एक सवाल मैं आपकी बात को बीच में काटते हुए आपसे पूछना चाहूंगी।
रेमडेसिविर की सबसे बड़ी समस्या Rajasthan में आ रही है। रेमडेसिविर के अभाव में कहीं ना कहीं जिस प्रकार से जाम
पिंटू सिंह, पिंटू सिंह एक बड़ा सवाल आपकी बात से जुड़ा हुआ मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि Rajasthan में जितने भी ऑक्सीजन के जो प्लांट्स हैं जहां पर ऑक्सीजन प्रोड्यूस की जा रही है, आपूर्ति की जा रही है, क्या वो सारा ऑक्सीजन Rajasthan को मिल रहा है क्या?
देखिए भारती, सबसे बड़ी बात यह है कि जो केंद्र सरकार ने जो परमिशन दी थी, अभी फिलहाल में जो ऑक्सीजन के प्लांट्स जो तैयार किए जा रहे हैं वो पूरी तरह से अभी चालू नहीं हुए हैं, वहां से ऑक्सीजन अवेलेबल होना शुरू नहीं हुआ है। लेकिन जो केंद्र सरकार के अंडर में ये पूरे ऑक्सीजन प्लांट्स आते हैं, केंद्र सरकार खासतौर पर सबसे ज्यादा जो ऑक्सीजन जहां पर ऑक्सीजन का निर्माण हो रहा है, जहां पर प्लांट्स हैं वो उड़ीसा और झारखंड में है और जामनगर गुजरात में, वहीं से सबको ऑक्सीजन सप्लाई किया जा रहा है, क्योंकि सबसे ज्यादा उड़ीसा और झारखंड में ही ऑक्सीजन ज्यादा अवेलेबल और वहीं से उपलब्ध हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ी समस्या आ रही है कि ऑक्सीजन की जो टैंकर्स हैं, ऑक्सीजन के जो परिवहन है वो पूरी तरह से अवेलेबल नहीं है, वो संसाधन नहीं है और उन संसाधनों की वजह से जो कोटा दिया गया है उसका भी पूरा ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है। सबसे पहली बात तो जो कोटा केंद्र सरकार ने सभी राज्यों का निर्धारित किया है वो मिलना है वो भी कम पड़ रहा है, लेकिन जो मिल रहा है वो भी समय पर नहीं पहुंच पा रहा है परिवहन के अभाव में। उसी को लेकर आज ये जो मंत्री हैं पूरा पूरा खाका वहां पर रखेंगे, पूरी स्थिति वहां पर रखेंगे कि हमारे पास कितने परिवहन के जो टैंकर्स हैं ऑक्सीजन के और कितने होने चाहिए और कितना ऑक्सीजन हमको चाहिए, कितनी दवाइयां हमको चाहिए, ये सारा ब्यौरा वहां पर रखेंगे और उनसे मांग करेंगे कि Rajasthan का जो कोटा है वो बढ़ाया जाए, क्योंकि Rajasthan में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, सोलह हजार से अधिक के केसेस सामने आ रहे हैं। हॉस्पिटल्स की स्थिति ऐसी है कि वहां पर ऑक्सीजन वेंटिलेटर्स के जो बेड हैं वो खाली नहीं है, पूरी तरह से अस्पताल भरे हुए हैं। इन तमाम चीजों को लेकर वो आज वहां पर बात रखेंगे केंद्र सरकार के सामने, ताकि Rajasthan में इस कोरोना संक्रमण पर नियंत्रण किया जा सके और ऑक्सीजन के अभाव में किसी की डेथ नहीं हो। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने भारती कल सीएमआर में एक उच्च स्तरीय बैठक ली थी पूरी कोविड की समीक्षा को लेकर, और उस दौरान तमाम जो बड़े फैसले किए गए थे उसमें यही बात रखी गई थी कि ऑक्सीजन के अभाव में किसी की डेथ नहीं होनी चाहिए और इसके लिए केंद्र सरकार से जो हमारा अधिकार है उसकी हम मांग करेंगे। और उसी को लेकर ये मंत्रिमंडल मंत्री जो समूह है तीन मंत्रियों का, वो आज विशेष विमान से दिल्ली जाएगा और पूरी स्थिति रखकर उनसे मांग करेगा। इस दौरान तमाम जो चिकित्सा विभाग के और आला अधिकारी वो मौजूद रहेंगे। लेकिन खासतौर पर बात यह है कि मुख्यमंत्री ashok gehlot काफी संवेदनशील है, काफी सजग है इस कोरोना की लड़ाई में। कोरोना की जो पहली जो लहर रही थी उसके प्रबंधन में मुख्यमंत्री ashok gehlot की कार्यशैली का पूरे देश ने माना है कि किस प्रकार से Rajasthan अव्वल रहा था कोरोना की लड़ाई में। लेकिन इस बार की जो लहर है काफी घातक है, काफी भयावह और काफी डराने वाली है। जिस प्रकार से लगातार मौतों का जो जो दर है वो बढ़ती जा रही है, ऐसी स्थिति में मुख्यमंत्री ashok gehlot चाहते हैं कि आ, किसी भी प्रकार से ऑक्सीजन के अभाव में डेथ नहीं हो। लेकिन सबसे बड़ी बात एक चीज और देखने को मिल रही है, जो तस्वीरें सामने आ रही है दूसरे राज्यों से वो काफी डराने वाली है और वो मार्मिक है, काफी इंसानियत को झकझोर करने वाली तस्वीरें हैं, क्योंकि लोगों को डर इतना बढ़ गया है इस दूसरी लहर में, जब से ऑक्सीजन की किल्लत हुई है, लोग डरने लगे हैं, सहमने लगे हैं। ऐसी स्थिति में लोग जो कोरोना से मरने वाले जो लोग हैं उनके शवों को हाथ नहीं लगा पा रहे हैं, उनका अंतिम संस्कार में मदद नहीं कर पा रहे हैं और काफी सारी ऐसी हॉस्पिटल्स में तस्वीरें आई जो झकझोर कर देती है इंसान को। और उसी को लेकर मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कल एक संवेदनशील निर्णय लिया कि जो कोरोना से मरने वाले लोग हैं, जो कोरोना से जिनकी डेथ होती है, उनके अंतिम संस्कार के लिए पूरा खर्चा है राज्य सरकार उठाएगी। उसके लिए चौंतीस करोड़ छप्पन लाख का बजट जारी किया है, जो राज्य के जितने तमाम जो निकाय हैं वो इसका पूरा खर्चा उठाएंगे। हॉस्पिटल से शमशान और कब्रिस्तान तक ले जाने का जो एम्बुलेंस का खर्चा है वो सरकार उठाएगी और अंतिम संस्कार में जो खर्चा होगा वो भी सरकार उठाएगी। साथ ही निकायों को नो मास्क नो मूवमेंट का जो अभियान है उसके लिए भी ये पैसा खर्च किया जाएगा ताकि लोगों को जागरूक किया जाए। तो मुख्यमंत्री ashok gehlot लगातार इस प्रकार के संवेदनशील निर्णय कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त सबसे बड़ी चुनौती ऑक्सीजन की है और ऑक्सीजन के अभाव में कहीं ना कहीं जो हालात नहीं बिगड़े उसी को लेकर मुख्यमंत्री ashok gehlot लगातार केंद्र सरकार से मांग करते रहे हैं, लगातार पत्र लिखते रहे हैं और अब जो है वो आज एक मंत्री समूह वहां पर जाएगा और Rajasthan की स्थिति पूरी केंद्रीय मंत्रियों के सामने रखेगा ताकि ये जो समस्याएं हैं इनका समाधान हो सके और कोरोना की स्थिति पर नियंत्रण किया जा सके। जी
पिंटू सिंह, ये आपने बहुत ही अहम बात बताई है कि इस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा ऑक्सीजन का है, ऑक्सीजन सप्लाई का है। लेकिन यहाँ पर एक और बड़ा सवाल आपसे पूछना चाहूंगी पिंटू सिंह, साल भर से ऊपर हो चुका है इस महामारी को कहर ढाते हुए, क्या अभी तक हम वहीं अटके हैं? अभी तक हम ये बात कर रहे हैं कि आपूर्ति तो हो रही है लेकिन जहां जरूरत है वहां पहुंच नहीं पा रही है ऑक्सीजन। ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है अपने आप में कि क्या अभी तक हम अपने ट्रांसपोर्ट को भी इतनी स्पीड में नहीं ला पाए हैं क्या एक साल भर से?
देखिए भारती, हर किसी के जहन में एक ही सवाल है कि एक साल से हम वहीं के वहीं खड़े हैं। एक साल पहले जब कोरोना आया था तभी ये स्थिति थी कि हमारे पास पूरे संसाधन नहीं थे, दूसरे देशों की तुलना में हमारे पास इतने संसाधन नहीं थे। और जब इस कोरोना की जो स्थिति लगातार बनती रही उसके बाद भी तमाम प्रकार के सवाल खड़े हुए कि हमारे पास इतने हॉस्पिटलों में बेड्स नहीं है, इतना ऑक्सीजन नहीं है, इतने वेंटिलेटर नहीं है, और एक साल बाद भी आज हम वहीं खड़े हैं। तो ये सवाल कहीं ना कहीं प्रशासन पर, सिस्टम पर सवाल खड़े करता है कि आखिर क्या कारण रहा कि सरकार की <clears throat> दूरदर्शिता का अभाव था या अधिकारियों की दूरदर्शिता का अभाव था जिसके चलते आज जनता को भुगतना पड़ रहा है। अगर साल भर में, क्योंकि पिछले पाँच छह महीने से तो पूरी तरह से अनलॉक था, पूरी तरह से अनलॉक था पूरा देश और तमाम जो गतिविधियां संचालित हो रही थी, ऐसी स्थिति में बड़े प्लांट शुरू किए जा सकते थे, बड़े जो कोविड केयर सेंटर्स हैं वो डेवलप किए जा सकते थे। सरकार उसी स्तर पर आज आज जो हालात देखने को मिल रहे हैं पूरे देश में वो वही नजर आ रहे हैं। दो हज़ार जो बीस के अंदर मार्च 2020 में जो स्थिति थी वो आज यही वो पूरी नजर आ रही है कि हम वहीं के वहीं खड़े हैं, वो वैसे के वैसे हालात देखने को मिल रहे हैं। तो हर किसी के जहन में सिस्टम के खिलाफ नाराजगी है, सिस्टम से नाराजगी, सिस्टम के प्रति आक्रोश है कि आखिर क्या कारण है कि इन लोगों की दूरदर्शिता के अभाव में जो ये लोग तैयारी नहीं कर पाए, कोविड केयर सेंटर शुरू नहीं कर पाए, बड़े बड़े कोविड सेंटर इनको पहले ही डेवलप करने चाहिए थे, प्रत्येक जिले में डेवलप करने चाहिए थे, वो नहीं कर पाए, ऑक्सीजन के प्लांट शुरू नहीं कर पाए, हॉस्पिटल्स में बेड्स की संख्या नहीं बढ़ा पाए, वो खामियाजा जनता को भुगतना पड़ रहा है। इस प्रकार का आक्रोश है। लेकिन कहीं ना कहीं वैक्सीन आने के बाद में लोगों को उम्मीद रही कि अब कोरोना खत्म हो गया। हालांकि सरकार लगातार जो अभियान था वो चलाया गया, मुख्यमंत्री ashok gehlot लगातार अपील करते रहे कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, हम सबको जो कोरोना की जो प्रोटोकॉल उसकी पालना करनी चाहिए, मास्क लगाने चाहिए। लेकिन पूरी तरह से अनलॉक होने से लोगों की भी लापरवाही रही और सरकार की भी दूरदर्शिता का, सिस्टम की भी दूरदर्शिता का अभाव रहा कि आज इस दूसरी घातक लहर के चलते आज लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और पूरा देश एक मुसीबत में कहीं ना कहीं नजर आ रहा है। जिस प्रकार से ये वायरस इस दूसरी लहर में पहले से भी ज्यादा घातक हुआ है, इसमें जो मृत्यु दर है वो काफी ज्यादा बढ़ गई है, तो कहीं ना कहीं लोगों में डर भी है, दहशत भी है और आक्रोश भी है कि आखिर सिस्टम क्यों इतना कमजोर रहा कि साल भर बाद भी हम वहीं पे खड़े हुए नजर आ रहे हैं, हमारी जो तैयारियां हैं वो नहीं है और सिस्टम की लाचारी के चलते आज आम जनता कहीं ना कहीं जोखिम में है।
जी।
जी।
बिल्कुल ठीक कहा आपने पिंटू सिंह, इन सभी लापरवाहियों की वजह से भुगतना केवल और केवल जनता को पड़ता है। तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे एवन संवाददाता पिंटू सिंह नरूका, लाइव हमारे साथ जुड़े हुए थे। इस खबर पर पूरी जानकारी उन्होंने साझा की और बताया कि किस तरीके से एक बेहद ही संवेदनशील निर्णय सूबे के मुखिया मुख्यमंत्री ashok gehlot ने लिया, जहां पर उन्होंने कोविड से मरने वाले के अंतिम संस्कार का पूरा खर्च राज्य सरकार वहन करेगी, ऐसा डिसीजन उन्होंने लिया। इसके साथ ही ये बताया कि ये जो कमेटी नई बनाई गई है जिसमें तीन बड़े नेता शामिल हैं, वो केंद्र के पास जाके राज्य की यथास्थिति बताएंगे और ये बताएंगे कि क्या-क्या चीजें ऐसी हैं जिनकी जरूरत राज्य सर, राज्य को पड़ने वाली है और किन चीजों की कमी है, उसकी आपूर्ति जल्द से जल्द हो, ऐसी केंद्र से वो।